Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 18th of July 2023. तो गाइस आज है तारीख 18 जुलाई 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है तोरतुगा बे को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना है, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2015 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, who and which of the following is the custodian of the constitution of India. देखो नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक करेक्ट ऑप्शन है जो कि हमारे भारतीय संविधान का अभिरक्षक है, कस्टडियन है, या फिर केयर टेकर भी बोल सकते हो। Option number A the president of India, option number B the prime minister of India, option number C the Lok Sabha secretariat, या फिर option number D the supreme court of India. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। और मैं आपको यहीं पर बता दूं कि थंबनेल वाला जो टॉपिक है उसको आज हम अभी तुरंत डिस्कस नहीं करेंगे। वैसे जनरली हम करते क्या हैं, थंबनेल वाले आर्टिकल को सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। आज थोड़ा सा रुक कर डिस्कस करेंगे, अभी पहले कुछ और शॉर्ट न्यूज़ है वो कवर करेंगे, उसके बाद सीधा हम उस वाले आर्टिकल पर आएंगे, जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा पूरा मैटर क्या है कि अभी यूएसए एक सौ पचास सॉरी एक सौ पाँच जो एंटिक्विटीज़ है वो यहाँ पर मंगाई गई हैं, तो पूरा प्रोसेस क्या है मंगाने का वो सब कुछ हम डिटेल से कवर करेंगे, लेकिन अभी थोड़ी देर बाद। उससे पहले पेज नंबर वन पर अगर आप देखोगे तो एक बहुत काम का आर्टिकल मिलेगा, वो है ये वाला। इस टॉपिक को जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक किया जा सकता है। यहाँ पर सेंटर वर्सेस स्टेट की चर्चा की जा रही है। केंद्र सरकार का जो पूरा का पूरा डिस्प्यूट है दिल्ली की सरकार के साथ में, उस डिस्प्यूट के बारे में पूरा डिस्कशन हो रहा है। देखो अभी मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड समझाता हूँ ताकि चीज़ों का आप अच्छे से लिंक कर सको, फिर बहुत डिटेल से हर एक पॉइंट को मैं कवर करूँगा। सबसे पहली चीज़, अभी कुछ महीनों पहले की बात है, या फिर आप कह सकते हो मई के महीने में सुप्रीम कोर्ट ने एक पर्टिकुलर केस देखा। वो केस यही था कि दिल्ली की जो सरकार है और इधर से सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये ना एक पावर को लेकर लड़ रहे हैं। किस चीज़ को लेकर? देखो, क्योंकि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है तो इस यूनियन टेरिटरी के अंदर में कई सारी ऐसी पावर्स होती हैं जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी हैं और हमारी जो वहाँ की दिल्ली की सरकार है, केजरीवाल जी की सरकार है, उनके पास भी है, जो लोगों ने वहाँ पे वोट देकर इलेक्ट की है। और अभी दिल्ली के अंदर में जो केंद्र सरकार है, उस केंद्र सरकार को हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। कौन करते हैं? लेफ्टिनेंट गवर्नर केंद्र सरकार को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मांग ये चल रही थी कि दिल्ली के अंदर में जो भी यहाँ पे हमारे आईएएस ऑफिसर्स, जो भी हमारे ऑफिसर्स हैं बड़े बड़े, इनका जो ट्रांसफ़र है या इनकी जो पोस्टिंग है वो कौन करेगा। इधर से दिल्ली की सरकार चाहती है कि आईएएस ऑफिसर्स और इन ऑफिसर्स का जो ट्रांसफ़र, इनकी पोस्टिंग है, इनकी पावर दिल्ली की सरकार के पास में आ जाए। इधर से केंद्र सरकार चाहती है उनके पास में आ जाए, यानी इनका ट्रांसफ़र, इनका पोस्टिंग का सारा का सारा जो यहाँ पर मेथड है या सारा डिसीजन है इस टॉपिक को लेकर, वो केवल और केवल लेफ्टिनेंट गवर्नर करें, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर ओवरऑल हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यही डिस्प्यूट बना हुआ है। इसको आप लोग कह सकते हो स्टेट वर्सेस सेंटर का डिस्प्यूट, या फिर यहाँ पर स्टेट के अंदर ही आप कह सकते हो दिल्ली की सरकार जो है state government versus lieutenant governor का जो इशू है, क्योंकि ये दोनों जो हैं एक ही साइड पर हैं। तो ये मामला काफ़ी लंबे समय से अटका हुआ था कि ये पावर किसके पास में जाएगी। अब फाइनली होता क्या है, मई के महीने में ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के पास में जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये जो भी यहाँ पर इन ऑफिसर्स की ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की पावर होगी वो दिल्ली की सरकार के पास में होगी, क्योंकि लोगों ने अपने हिसाब से वोट देकर उस सरकार को इलेक्ट किया है, बैठाया है। यही है एक प्रॉपर डेमोक्रेसी, और ये जो पावर्स है, मेन पावर्स, वो दिल्ली की गवर्नमेंट के पास में ही जानी चाहिए। तो ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने अपनी साइड से ऑर्डर में बोल दी। अब क्या होता है, इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ सरकार ने हाथों हाथ क्या कर दिया, एक ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। उसका नाम है government of national capital territory of Delhi amendment ordinance 2023। तो सरकार ने अपनी साइड से ऑर्डिनेंस जारी कर दिया सुप्रीम कोर्ट के इस वाले ऑर्डर को रोकने के लिए। अब ये ऑर्डिनेंस क्या होता है, ये सब कुछ हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और इस ऑर्डिनेंस के तहत जो ये ऑर्डिनेंस लाया गया था हमारे इंडियन प्रेसिडेंट के थ्रू, इस ऑर्डिनेंस के तहत जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दिल्ली के, ध्यान से सुनना, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दिल्ली के, उनको ये सारी पावर दे दी गई। इस दिल्ली की जो सर्विसेज की पावर है वो यहाँ पर हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे दी गई इस ऑर्डिनेंस के बेसिस के ऊपर। अब दिल्ली की सरकार के पास में वापस कुछ नहीं आया, जो पावर सुप्रीम कोर्ट ने बोला था वो यहाँ पर इनके पास में नहीं पहुँचा। अब क्या होता है, ये मैटर वापस से सुप्रीम कोर्ट के अंदर में चल रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अब हम इस केस को आगे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में सेंड करने वाले हैं। कल यानी मंडे में सुप्रीम कोर्ट की साइड से स्टेटमेंट आता है कि दिल्ली की सरकार ने जो पिटीशन डाला है केंद्र सरकार के ऑर्डिनेंस के खिलाफ, क्योंकि केंद्र सरकार ऑर्डिनेंस लेकर आ गई थी, अब उसके खिलाफ जो यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट ने पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर में डाला है, इस पिटीशन की जो सुनवाई है वो एक नई बेंच के पास भेजी जाएगी, एक नई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनेगी, कुछ जजेस बैठेंगे और वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस की सुनवाई करेंगे। और कोर्ट ने भी अग्री कर दिया है, कोर्ट ने बोला है ठीक है हम इस केस को थर्सडे में सुनेंगे। तो थर्सडे में यहाँ पर वापस इस केस की सुनवाई होने वाली है। समझ गए? तो क्या डिस्प्यूट है यहाँ पर, क्या पूरा का पूरा यहाँ पर दिल्ली सेंटर का इशू चल रहा है। अब ये तो मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया, एक ओवरव्यू दे दिया, लेकिन अब एग्जैक्ट डिस्प्यूट क्या चल रहा है, लाइन टू लाइन चीज़ें आपको पढ़ने के लिए, एग्जामिनेशन में अगर कुछ लिखने के लिए आता है तो लिखने के लिए कुछ कंटेंट आपके पास डेफिनेटली होना चाहिए। तो उसमें क्या क्या पढ़ना है अब यहाँ पे हम वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप ध्यान से सुनना, अभी तक अगर कुछ समझ में नहीं आया है, कहीं पर कंफ्यूजन हुई है तो वापस से हम चीज़ों को थोड़ा थोड़ा रिपीट करके डिस्कस करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो हुआ क्या, सरकार ने government of national capital territory of Delhi amendment ordinance 2023, तो ये हमारी केंद्र सरकार ऑर्डिनेंस अभी मई 2023 में लेकर आती है। ऑर्डिनेंस हमारे राष्ट्रपति लेकर आते हैं, तो प्रेसिडेंट जो है ये ऑर्डिनेंस लेकर आए और ये ऑर्डिनेंस के अंदर में जो पावर्स हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली को दे दी गई कि जो भी यहाँ पर इस कैपिटल सॉरी इस टेरिटरी की, इस यूनियन टेरिटरी की जो सर्विसेज की पावर होगी वो यहाँ पे गवर्नर के पास में होगी। और ये ऑर्डिनेंस कब आया था, मैंने आपको बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद में। सुप्रीम कोर्ट का अपना ऑर्डर था कि दिल्ली की सरकार के पास में सारी पावर्स होनी चाहिए, है ना। जो भी हमारे I S I P S officers है इनके ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की पावर दिल्ली के सरकार के पास में होनी चाहिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला था। पुलिस पब्लिक ऑर्डर, ठीक है, ध्यान रखना, पुलिस पब्लिक ऑर्डर और लैंड, इन तीनों चीज़ों को छोड़कर बाकी सारी पावर्स दिल्ली की सरकार के पास में होनी चाहिए। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने अपनी साइड से बोला। लेकिन क्या हुआ, उसके खिलाफ सरकार ऑर्डिनेंस लेकर आ गई और उस ऑर्डिनेंस के बेसिस के ऊपर जो भी यहाँ पर ग्रुप ए ऑफिसर्स के ट्रांसफ़र की पावर है वो यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर को अभी के समय पर दे दी गई है। समझ गए? अब पहले ये समझते हैं कि ऑर्डिनेंस एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि ऑर्डिनेंस समझ में नहीं आएगा तो गेम अटका रहेगा। इंडियन पॉलिटी में ऑर्डिनेंस का कॉन्सेप्ट जो है हमारे संविधान के अंदर में आर्टिकल 123 के अंदर दिया गया है। आर्टिकल 123 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, ये हमारे प्रेसिडेंट को पावर देता है कि प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, ऑर्डिनेंस को लेकर आ सकते हैं। ऑर्डिनेंस को कब लेकर आएंगे, जब हमारे पार्लियामेंट के दोनों हाउस, पार्लियामेंट के हाउस यानी राज्यसभा और लोकसभा की बात कर रहे हैं, दोनों हाउस सेशन में नहीं होंगे तो यहाँ पर यह ऑर्डिनेंस को एक अर्जेंट सिचुएशन में लेकर आया जा सकता है। प्लस ये पॉसिबल नहीं है कि जो ऑर्डिनेंस है वो पार्लियामेंट लेकर आएगा, ये हमारे राष्ट्रपति लेकर आते हैं, प्रेसिडेंट यहाँ पर इसको प्रोमुलगेट करते हैं। और जब एक ऑर्डिनेंस यहाँ पर आ जाता है तो ऑर्डिनेंस पास कर दिया गया और उधर से हमारा जो लेजिस्लेटिव सेशन है, ठीक है, जो हमारी असेंबली है जो बैठनी थी वो अभी बैठी नहीं है असेंबली, ठीक है, असेंबली अभी बैठी नहीं है, वो सेशन में नहीं है, लेकिन ऑर्डिनेंस आ चुका है, तो वो जो ऑर्डिनेंस है वो एक कानून की तरह काम करेगा।
ठीक है, बाकी सारे जो एक्ट होते हैं उसकी तरह ऑर्डिनेंस काम करेगा। जैसा अभी ये हो गया था, सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर सुनाया और उसके बाद में एक महीने के लिए सुप्रीम कोर्ट बंद हो गया, जून की छुट्टी हो गई थी, ये केस पूरा मई में चल रहा था। तो उस बीच यहाँ पर सरकार ने ऑर्डिनेंस दे दिया। अब ऑर्डिनेंस के बेसिस पर ये सारी पावर्स कहीं ना कहीं सरकार के हाथ में रह गई, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में चली गई। जो ऑर्डिनेंस यहाँ पे प्रेसिडेंट लेकर आते हैं उसकी जो मैक्सिमम वैलिडिटी होती है कितने की, छः महीने या फिर छः सप्ताह, six month and six weeks की यहाँ पर वैलिडिटी होती है, जब से मतलब जिस तारीख को ऑर्डिनेंस लाया जाता है उस तारीख से six months and six weeks की वैलिडिटी आपको देखने को मिलेगी। ये हमने बात की है सेंट्रल लेवल पर ऑर्डिनेंस की। बाकी स्टेट की जो ऑर्डिनेंस होती है वो गवर्नर लेकर आते हैं, क्योंकि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में केंद्र सरकार में प्रेसिडेंट हैं, उसी पद पर मतलब उसी पद के लेवल पर हमारी राज्य सरकार में गवर्नर होते हैं। ठीक है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए प्रेसिडेंट, वैसे हमारी स्टेट गवर्नमेंट के लिए गवर्नर। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए आर्टिकल 123 के अंदर में यहाँ पर ये सारा का सारा प्रोसेस है ऑर्डिनेंस का, जैसे मैंने आपको बताया। और अभी यहाँ पे आप देखोगे स्टेट गवर्नमेंट के लिए, तो स्टेट गवर्नमेंट के लिए सारा जो प्रोसेस है ये ऑर्डिनेंस लाने का, वो आर्टिकल 213 के अंदर में, article 213 of the constitution of India. ठीक है, तो गवर्नर इधर से ऑर्डिनेंस को इशू कर सकते हैं कब, जब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो है, ठीक है, वो सेशन में नहीं होगी, जब विधानसभा सेशन में नहीं होगा, तब यहाँ पर इस ऑर्डिनेंस को लेकर आया जा सकता है। समझ गए? तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ पर आपको समझ में आया। तो सरकार ऑर्डिनेंस लेकर आई जिसके तहत यहाँ पर सारी पावर्स लेफ्टिनेंट गवर्नर को दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अगेंस्ट में यहाँ पर ये पूरा का पूरा ऑर्डिनेंस है। अब इस ऑर्डिनेंस के खिलाफ कई सारे इश्यूज़ यहाँ पे निकल कर आ रहे हैं कि भाई इसमें काफ़ी सारी दिक्कतें हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए था। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी बोल चुका है डेमोक्रेसी क्या है। डेमोक्रेसी वही तो है जहाँ पर जो लोग हैं, एक पर्टिकुलर कंट्री की पब्लिक है, जो जनता है, वो वोट देकर अपने मन पसंदीदा सरकार को यहाँ पर बैठा सके पद पर, है ना, वही डेमोक्रेसी है। ऐसा यहाँ पर दिल्ली के अंदर भी हुआ। अब दिल्ली के अंदर में जो लेजिस्लेटिव असेंबली बनी हुई है, वहाँ के सीएम हैं, वहाँ का जो पूरा का पूरा यहाँ पे सरकार चल रही है, दिल्ली सरकार, वो वहाँ के लोगों ने इलेक्ट करी है, वहाँ के लोगों ने वोट देकर यहाँ पर उस सरकार को बैठाया है। तो कुछ पावर्स यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली के पास में होना ज़रूरी था। लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का एक मेन रोल आना, क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर डायरेक्टली हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, केंद्र सरकार के हैं वो। तो केंद्र सरकार को डायरेक्टली ये सारी पावर्स देना वो सही नहीं होगा, वो डेमोक्रेसी के खिलाफ चले जाएगा। उसके बाद पावर को लेकर स्ट्रगल चल ही रहा है। ये जो ऑर्डिनेंस है इसने पावर स्ट्रगल और ज़्यादा बढ़ा दिया। एक तरफ इलेक्टेड गवर्नर, सॉरी, एक तरफ इलेक्टेड गवर्नमेंट दिल्ली की, दूसरी तरफ लेफ्टिनेंट गवर्नर, इनके बीच में स्ट्रगल और ज़्यादा बढ़ चुका है। इलेक्टेड जो सरकार है, यानी कि दिल्ली की सरकार है, जो सीएम है, उनका क्लेम करना है कि जो ये ऑर्डिनेंस लेकर आया गया है ना, ये ऑर्डिनेंस हमारे संविधान को वॉयलेट करता है, हमारे संविधान का हनन करता है। जबकि लेफ्टिनेंट गवर्नर इधर से आर्ग्यू करते हैं, वो ये बोलते हैं ये ऑर्डिनेंस ज़रूरी था क्योंकि दिल्ली एक कैपिटल है हमारे इंडिया की, तो वहाँ पर प्रॉपर गवर्नेंस होना और उसको इंश्योर करना सेंट्रल गवर्नमेंट का हक बनता है। तो आपस में ये आर्गूमेंट्स इस प्रकार से चल रहे हैं।
अब यहाँ पर जो ये ऑर्डिनेंस लेकर आया गया, इस ऑर्डिनेंस के जो प्रोविज़न है इसमें कुछ इशू हैं, वो इशू क्या है वो थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये ऑर्डिनेंस डायरेक्टली हमारी लेफ्टिनेंट गवर्नर को, जो केंद्र सरकार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनको डायरेक्टली पावर्स दे रहा है कि वो क्या कर सकते हैं। वो यहाँ पर कोई भी ब्यूरोक्रेटिक पोजीशंस पर, कोई भी यहाँ पर I S I P S officers हैं, उनका अपॉइंटमेंट करना, वो सारी पावर्स हमारी लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास में चली जाती है इस ऑर्डर ऑर्डिनेंस के हिसाब से। प्लस इतना ही नहीं, अपॉइंटमेंट के साथ ही साथ में ये ऑर्डिनेंस लेफ्टिनेंट गवर्नर को ट्रांसफ़र और आप कह सकते हो पोस्टिंग की पावर्स भी दे देता है, ठीक है, जो कि यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट की हुआ करती थी, यानी दिल्ली की जो सरकार है, एग्जैक्ट इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है, उनके पास में पावर्स हुआ करती थी, लेकिन ये पावर्स कहीं ना कहीं इस ऑर्डिनेंस के हिसाब से केंद्र सरकार लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे रही है कि ये सारी चीज़ें दिल्ली की सरकार नहीं, लेफ्टिनेंट गवर्नर डिसाइड करेंगे, जो केंद्र सरकार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। समझ गए। अब यहाँ पर एक और इशू निकल कर आता है इस ऑर्डिनेंस में, वो है कॉन्स्टिट्यूशनल इशू। कॉन्स्टिट्यूशनल इशू क्या बोलता है, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है दिल्ली की, वो क्लेम करती है ये ऑर्डिनेंस सीधा सीधा हमारे संविधान को वायलेट करता है, हमारे संविधान का हनन करता है, क्योंकि संविधान के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो ये संविधान वहाँ की दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट को, जो लोगों ने वोट देकर बैठाया है, उस सरकार को यहाँ पे अपॉइंटमेंट और ट्रांसफ़र की पावर देता है, ठीक है। और अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर को ज़बरदस्ती बढ़ाया जाएगा इस प्रकार से ऑर्डिनेंस लेकर आकर, तो कहीं ना कहीं जो फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट है इसका वोलेशन होता हुआ नजर आएगा। फेडरलिज्म फेडरलिज्म आपको पता है ना, जहाँ पर हमारा जो फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के पास में अपनी अपनी पावर्स हैं, लेकिन दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे होते हैं, साथ में मिलकर चल रहे होते हैं। तो इस चीज़ को भी कहीं ना कहीं वॉलेट करता हुआ नजर आएगा ये ऑर्डिनेंस। उसके अलावा इस ऑर्डिनेंस में एक गवर्नेंस इशू भी है। ये जो ऑर्डिनेंस है इसने बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया है, ठीक है। जो सिविल सर्विसेज ऑफिसर्स हैं जो काम करेंगे दिल्ली सरकार के डिपार्टमेंट्स के अंडर में, उनके बीच में बहुत कन्फ्यूजन हो चुकी है, क्या करेंगे, किसके अंडर काम करेंगे, किसके अंडर काम नहीं करेंगे। ये जो ऑर्डिनेंस है इसने साथ ही साथ में जो दिल्ली के अंदर में वेलफेयर स्कीम्स हैं, पब्लिक सर्विसेज की डिलीवरी है, इसको भी बुरी तरह से अफेक्ट कर दिया, क्योंकि काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट हो चुका है पावर्स को लेकर, भाई किसके पास में पावर रहेगी, किसके पास में नहीं रहेगी। फिर उसके बाद बताया जा रहा है ये ऑर्डिनेंस लाने के पीछे के सॉरी ये ऑर्डिनेंस आने का कॉन्सिक्वेंसेस भी हमें देखने को मिल सकता है, कुछ परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं। क्या अगर ये ऑर्डिनेंस यहाँ पर सक्सेसफुल होता है तो इससे बहुत सारा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस देखने को मिलेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर में सिविल सर्विसेज वाले सेक्टर को कंट्रोल करने का जो टसल है वो और ज़्यादा गहरा हो जाएगा। उसके अलावा दिल्ली सरकार जो स्पेशल सरकार है वहाँ की, लेजिस्लेटिव असेंबली जो चला रही है पूरी, है ना, वहाँ के सीएम हैं, उनकी तो ऑटोनॉमी, उनकी जो पावर है वो तो ख़त्म ही हो जाएगी फिर, क्योंकि मेन पावर किसके पास में चली गई, लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास में, और लेफ्टिनेंट गवर्नर वो करेंगे जो केंद्र सरकार बोलेगी, क्योंकि वो डायरेक्टली हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। समझ गए।
तो इस ऑर्डिनेंस की वजह से जो दिल्ली का पूरा गवर्नेंस है, पूरी जो सरकार चल रही है, पूरी यहाँ पर प्रशासन है, उसको कहीं ना कहीं यहाँ पर ये नेगेटिव इम्पैक्ट करता हुआ नजर आएगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, उसके अलावा जो सिविल सर्विसेज ऑफिसर्स हैं उनमें कन्फ्यूजन क्रिएट होगा अपने रोल को लेकर, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेकर, क्या करना है क्या नहीं करना है। उसके साथ साथ इस ऑर्डिनेंस की वजह से कह सकते हो कि कुछ लीगल चैलेंजेस, कुछ चुनौतियाँ आने वाली हैं। प्लस जो जजेस हैं, जो हमारा जुडिशरी है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन उठेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर दे दिया, उसके बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं माना गया, इनके ऊपर भी यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं जो ये ऑर्डिनेंस है ये हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को भी वॉयलेट कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था, उसका भी हनन हो रहा है। प्लस हमारे संविधान का जो आर्टिकल 239 ए ए है, इसका भी हनन होता हुआ नजर आ रहा है इस ऑर्डिनेंस की वजह से। तो हमारे संविधान का आर्टिकल 239 डबल ए क्या है, थोड़ा सा ये जान लेते हैं। आर्टिकल 239 डबल ए को भारतीय संविधान में सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1991 के तहत यहाँ पर इंसर्ट किया गया था। तो जो सिक्सटी नाइन्थवां अमेंडमेंट किया गया था, संविधान के अंदर में संशोधन किया गया था, उसके बेसिस पर इस आर्टिकल 239 डबल ए को हमारे संविधान में डाला गया। समझ गए। अब इस आर्टिकल से क्या होता है, जो दिल्ली है, दिल्ली को एक स्पेशल स्टेटस दे दिया जाता है और ये सारा काम किया जाता है एस बालाकृष्णन कमेटी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर। ठीक है, अब उसके बाद क्या होता है कि ये आर्टिकल बोलता है कि जो हमारा national capital territory of Delhi है, जो दिल्ली है बेसिकली, इसके पास में एक एडमिनिस्ट्रेटर भी होगा और लेजिस्लेटिव असेंबली भी होगी। क्योंकि दिल्ली जैसे एक यूनियन टेरिटरी है, यूनियन टेरिटरी के पास में कोई लेजिस्लेटिव असेंबली होती नहीं है। कुछ ही यूनियन टेरिटरीज आपको देखने को मिलेंगी जिनके पास में लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, लेकिन यहाँ पर दिल्ली के पास में है। ठीक है, तो दिल्ली को यहाँ पर एक स्पेशल पावर दी गई है। समझ गए। अब जो ये आर्टिकल 239 ए है, ये ये भी बोलता है कि जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर होंगे, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो भी काम करेंगे वो हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड एंड एडवाइस पर करेंगे। यानी जो दिल्ली की सरकार है, जो जिस तरीके से दिल्ली की सरकार एडवाइस देगी उसके बेसिस पर लेफ्टिनेंट गवर्नर को काम करना होगा, या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस पर यहाँ पे काम करना होगा। प्लस आर्टिकल 239 ए ए हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर को थोड़ा पावर भी देता है, किस चीज़ को लेकर कि अगर कोई भी मैटर को लेकर, मान लो सरकार एक तरफ दिल्ली की, एक तरफ लेफ्टिनेंट गवर्नर है, किसी टॉपिक के ऊपर दोनों के ओपिनियन डिफरेंट है, अलग अलग यहाँ पर सोच रहे हैं, तो उस मैटर में यहाँ पर वो क्या करेंगे, अपने ओपिनियन को सीधा प्रेसिडेंट के पास में भेजेंगे, प्रेसिडेंट यहाँ पर डिसीजन अपना सुना सकते हैं। ठीक है, तो इसी आर्टिकल के तहत यहाँ पर ज़्यादा पावर्स हमारी इलेक्टेड सरकार को दी गई है, इलेक्टेड गवर्नमेंट को दी गई है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इस ऑर्डिनेंस की वजह से ये प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। आई होप आपको ये बातें बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी हैं। ये पूरा का पूरा इशू आपको समझ में आ गया। अब ये अक्सर न्यूज़ में आता रहेगा, बट अब यहाँ पर आपको इतना ज़्यादा गहराई से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक ही बार मैंने आपको ये कवर करवा दिया है। बाकी दोस्तों आज का जो मेंस का क्वेश्चन है ना, वो भी आपने इसी वाले आर्टिकल के ऊपर लिखना है। मेंस का क्वेश्चन क्या है फटाफट मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन है the government of national capital territory of Delhi amendment ordinance 2023, जो ऑर्डिनेंस अभी हम डिस्कस कर रहे थे, ये 2023 का जो ऑर्डिनेंस है ये एक कंट्रोवर्सी और लिटिगेशन का सब्जेक्ट बन चुका है, यानी विवाद और मुकदमेबाजी का पूरा मुद्दा बन चुका है, जिससे हो भी रहा है जैसा आपने देखा। तो इसी के बेसिस पर आपने एग्जामिन करना है tussle between centre and state. State में बेसिकली दिल्ली गवर्नमेंट की बात की जा रही है। तो ये जो पूरा विवाद है, ये जो पूरा कह सकते हो हमारी केंद्र सरकार और साथ ही साथ में जो राज्य सरकार है, स्पेशली दिल्ली सरकार, इनके बीच में जो झगड़ा है इसको थोड़ा सा एग्जामिन करना है कि आखिरकार ये किस मैटर को लेकर इशू है। समझ गए? एक बार हिंदी में भी रीड कर देता हूँ। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अध्यादेश 2023 विवाद और मुकदमेबाजी का विषय रहा है। केंद्र बनाम राज्य, राज्य में दिल्ली सरकार के बीच झगड़े का आलोचनात्मक परीक्षण करें। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group, full form लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो। जब दोस्तों ग्रुप में आप जाओगे ना तो वहाँ पे आपको कुछ मैसेजेस मिलेंगे, उस मैसेज के नीचे कमेंट लिखा हुआ होगा, तो उस कमेंट जो लिखा हुआ है ना उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे आपकी ग्रुप में एंट्री हो जाएगी, आप अपने आंसर्स को लिखकर सेंड कर सकते हो। और मेक श्योर करना कि एटलीस्ट सभी लोग दो दो आंसर्स रिव्यू कर सकें। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फ़ायदे होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे अपने नोट्स में इंक्लूड करने के लिए। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप वहाँ पे उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो अब इस ऑर्डिनेंस को लेकर जो मैटर है वो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा थर्सडे में, देखते हैं क्या होगा आगे। बाकी दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जो मैं हमेशा शेयर करता हूँ, जो हमारे पेड ग्रुप्स हैं आप चाहो तो उनको ज्वाइन कर सकते हो। पेड ग्रुप का अमाउंट बहुत ही मिनिमम रखा गया है। इन पेड ग्रुप्स के अंदर में आपको डेली करंट नोट्स के पीडीएफ और बाकी नोट्स मिल जाते हैं। जैसे अभी मैंने यहाँ पर एक आर्टिकल डिस्कस किया सुप्रीम कोर्ट वाला, है ना, उसका बैकग्राउंड डेटा बहुत इंपॉर्टेंट था। आर्टिकल तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, न्यूज़ आ रही है न्यूज़ जा रही है, लेकिन उसका बैकग्राउंड डेटा स्टैटिक पोर्शन जो अभी हमने डिस्कस किया है वो इंपॉर्टेंट है। ऐसे हर एक आर्टिकल में मैं आपको कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देता हूँ, वो सब डायरेक्टली आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आपको इस ग्रुप में पीडीएफ के फॉर्म में plus as a pasted form में प्रोवाइड करवाई जाती हैं। आप बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो। अगर आप नोट्स नहीं बना पा रहे हो तो एक अच्छा ऑप्शन है कि आप डायरेक्टली इस पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सको। पेड ग्रुप का अमाउंट बहुत मिनिमम है, four ninety nine rupees for the life time access. आपने हमेशा हमेशा के लिए केवल एक ही टाइम बार एक ही बार इन्वेस्टमेंट करना है चार सौ निन्यानवे रुपीज़ का।
तो इस फोर नाइन्टी नाइन में मतलब ऐसा नहीं है कि आप छः महीने बाद, एक साल बाद दोबारा सब्सक्रिप्शन लोगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक ही बार में आप उसको ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। और इस ग्रुप के बारे में और डिटेल से जानना है, ग्रुप अंदर से कैसा दिखाई दे रहा है, कैसे इसका यूज़ कर सकते हो, पीडीएफ्स कैसी होंगी, तो उसका वीडियो, एक डेमो वीडियो यहाँ पर इस, इसी चैनल पर अपलोडेड है। करना क्या है कि उस डेमो वीडियो को देखने के लिए नीचे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ और वहाँ पर नीचे paid group demo video link लिखा होगा, उस लिंक पर क्लिक करोगे आपको वीडियो मिलेगा, आप अच्छे से उसको देख सकते हो। फिर उसके बाद में ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप नंबर आपको ये नज़र आएगा eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करना कि हाँ आप इंटरेस्टेड हो ज्वाइन करने में, आपको वहाँ से मैसेज आएगा, सारा प्रोसेस दिया जाएगा पेमेंट का, देन उसके बाद में यहाँ पे आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर पाओगे। बाकी मैं हमेशा जो बोलता हूँ, मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पर थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। बाकी दोस्तों फ्रंट पेज पर ही एक और छोटा सा आर्टिकल आपको नीचे की साइड में देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट है, अगेन जीएस पेपर नंबर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जा रही है हमारे national multi dimensional poverty index के बारे में। कहोगे अभी थोड़े दिनों पहले तो आया था ये इंडेक्स, देखो याद करो थोड़े दिनों पहले यानी आज से पाँच दिन पहले जो हमने इंडेक्स डिस्कस किया था वो था global multi dimensional poverty index. वो पूरे दुनिया के लिए इंडेक्स कवर किया जाता है, है ना, वो दूसरी बॉडीज़ पब्लिश करती हैं। लेकिन ये वाला जो इंडेक्स है ये है national multi multi dimensional poverty index. हमारे देश के लेवल पर ये पूरा इंडेक्स तैयार किया गया है और इसको लाता है नीति आयोग, ये आपने ध्यान में रखना है। तो भारत के अंदर में केवल इंडिया की बात करें स्पेशली इस इंडेक्स के अंदर में हम लोग, तो केवल इंडिया में कई सारे जो लोग हैं वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी की कैटेगरी से बाहर निकल कर आए हैं। मल्टी डायमेंशनल मतलब कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको लेकर इंसान गरीबी में जी रहा होता है, तो उस सेक्शन से बाहर निकल कर आया है। ऐसे कई सारे परिवार भारत में आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देख पाओगे एक चार्ट दिया गया है। इस चार्ट में 2019, 20, 21 और 2015-16 की बात की जा रही है। 2015-16 में बिहार के अंदर में लगभग आप कह सकते हो 51.8% लोग मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के अंदर में थे, लेकिन 2019, 20, 21 में ये लोग कम हो गए। तो काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस गरीबी से बाहर निकल कर आए। ये नंबर 51.8% से कम होकर 33.7% हो गया। सिमिलरली आपको झारखंड में देखने को मिलेगा कि 42.1% मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी हुआ करती थी 2015-16 में, जो कि कम होकर 28.8% हो गई। फिर मेघालय में भी आपको ऐसा सिमिलर सिचुएशन है, उसके बाद उत्तर प्रदेश, देन उसके बाद में मध्य प्रदेश में भी आपको ये देखने को मिलेगा।
तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी ये आपको समझ में आया कि कई सारे लोग यहाँ पर इस गरीबी से बाहर निकल कर आए हैं। स्टडी ने बताया है कि 13.5 करोड़ यानी 13.5 करोड़ जो लोग हैं वो इस गरीबी से बाहर निकल कर आए हैं। अब मल्टी डायमेंशनल का मतलब है कई सारी चीज़ों के अंदर यहाँ पर एक गरीबी होना, जैसे हेल्थ अच्छी ना होना, प्रॉपर एजुकेशन ना होना, लोगों का जो रहना सहने का तरीका है वो प्रॉपर ना होना, तो ऐसे कई सारे सेक्शंस होते हैं, उन सबको काउंट किया जाता है, तब जाकर यहाँ पर यह मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स को तैयार किया जाता है। प्लस बोला जा रहा है सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर अच्छी इंप्रूवमेंट नज़र आई है, सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे लोग गरीबी से बाहर निकल कर आए हैं वो बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान के अंदर में, बाकी दिल्ली, केरला, गोवा, तमिलनाडु, ये जो स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी सारे लोग मतलब ऐसे ही हैं जो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम है, मतलब कि बहुत कम लोग आपको देखने को मिलेंगे जो कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को यहाँ पर फेस कर रहे हैं। समझ गए? अब थोड़ा सा मैं आपको डिटेल से बताता हूँ इस इंडेक्स के बारे में, काफ़ी सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। नंबर वन पॉइंट, एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है? एग्जाम में आपसे पहली चीज़ ये पूछी जाएगी इस इंडेक्स को कौन रिलीज़ करता है, तो इसको नीति आयोग रिलीज़ करता है। अब हम क्या करेंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर आपसे लिखा जाएगा, लिख कर देगा कि global multi dimensional poverty index कौन रिलीज़ करता है, तो दोस्तों ये बात ध्यान रखना, global multi dimensional poverty index release करने वाली जो बॉडी है वो अलग है, वो है UNDP and OPHI। UNDP मतलब United Nation Development Programme and Oxford Poverty and Human Development Initiative. Directly question बनते हैं, यहाँ पर बहुत बड़ा कंफ्यूजन होने वाला है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ग्लोबल की जब बात की जाएगी तो ये बॉडीज़ हैं, बाकी जब नेशनल की बात की जाएगी या केवल मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स होगा तो वो नीति आयोग रिलीज़ करता है। सिंपल, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब ये जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है जो नीति आयोग ने रिलीज़ किया है, इसके अंदर में मेजरली तीन बड़े बड़े डायमेंशंस को देखा जाता है, लोगों की हेल्थ, उनका एजुकेशनल स्टेटस, प्लस उनका रहने सहने का तरीका यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। तो इन तीन चीज़ों के बेसिस पर यहाँ पर यह इंडेक्स तैयार किया जाता है। और इन तीन चीज़ों के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, जैसे बच्चे का न्यूट्रिशन, स्कूल की अटेंडेंस कैसी है, ईयर ऑफ स्कूलिंग कितना पड़ा है, ड्रिंकिंग वाटर कैसा है यानी कि पानी पीने का मिल पा रहा है नहीं मिल पा रहा है, साफ़ सफाई कैसी है, हाउसिंग, बैंक अकाउंट्स, इस प्रकार की चीज़ों को भी यहाँ पर देखा जाता है। अगर इन सभी सेक्टर्स के अंदर में लोगों की ग्रोथ हुई है तो वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से बाहर निकल कर आया है। समझ गए? तो ये था यहाँ पर पूरा का पूरा हमारा इस डेटा को लेकर बातचीत। उसके अलावा अच्छा, इस इंडेक्स का इंपॉर्टेंस क्या होगा? इस इंडेक्स का महत्व यहाँ पर यह है, इससे हमें पता चलेगा कि हमारे देश में कितनी ज़्यादा मल्टी डायमेंशनल गरीबी है, कहाँ कहाँ पर है, कौन कौन से लेवल है, जिसके लिए हम लोग कुछ काम कर पाएंगे, नई पॉलिसीज़ को लेकर आ पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर कह सकते हो ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है, जो ये इंडेक्स है, ये हमें ओवरऑल हमारे देश का गरीबी का एक पिक्चर जो है, एक डेटा जो है वो हमें प्रोवाइड करवाएगा, जिसके बेसिस पर हर एक रीजन के अंदर हम इन डेप्थ एनालिसिस कर सकते हैं, बहुत डिटेल से एनालिसिस कर सकते हैं। उसके बाद में जहाँ जहाँ पर कॉम्प्लेक्स सिनेरियो है उनको टैकल कर सकते हैं, उनसे निपट सकते हैं।
उसके अलावा बाकी जो हमारे पास में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, आपको पता होगा दुनिया भर की कंट्रीज़ ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर में सत्रह गोल ऐसे हैं जिसको अचीव करने का टारगेट रखा हुआ है। तो इसमें से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो टारगेट नंबर 1.2 है, ये वही बात करता है पॉवर्टी को दूर करने की, गरीबी में रह रहे जो लोग हैं उनको आधा करने की। तो उस चीज़ की तरफ भी हम लोग आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो ये भी एक काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा। बाकी मैंने आपको बता दिया global multi dimensional poverty index अलग है, इसको रिलीज़ करने वाली बॉडी अलग है, बाकी एमपीआई को रिलीज़ करने वाली बॉडी अलग है। नेक्स्ट पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको कोई भी काम का आर्टिकल देखने को नहीं मिलेगा, जैसा आपको ये नज़र आ भी रहा होगा, ठीक है। इनको आप लोग पूरी तरह से स्किप कर सकते हो। हाँ, एक आर्टिकल काम का आपको ये नज़र आएगा। इस वाले टॉपिक को जीएस पेपर नंबर वन ज्योग्राफी वाले पॉइंट्स के साथ में लिंक किया जा सकता है। क्या बात की जा रही है, हिमाचल के कुल्लू के अंदर में, हिमाचल प्रदेश के अंदर में जो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट हुआ। क्लाउड बर्स्ट मतलब बादल फट जाना। बादल वाकई में फटते हैं। बादल फटने का एग्जैक्ट मतलब क्या है अभी आपको थोड़ी देर में समझ में आएगा। तो उस बादल फटने की वजह से भारी भरकम बारिश हुई, जिसकी वजह से तीन लोग इंजर्ड हो गए, तीन लोग घायल हो गए और एक व्यक्ति की जान गई है, ठीक है। तो ये कल के दिन यानी मंडे में सुबह सुबह ये इंसिडेंट हुआ है, लगभग चार बजे के आसपास क्लाउड बर्स्ट नज़र आया कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यही है कि देखो, पहली बात बताई जा रही है कितने लोग अफेक्ट हैं, कितने लोगों को वहाँ से हटाया गया। हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखें तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं बनती है, लेकिन आपने ज़रूर पता होना चाहिए कि क्लाउड बर्स्ट जो है वो एग्जैक्टली होता क्या है, है ना। तो इसका एक पूरा का पूरा टर्म है, वो टर्म आपने क्लियर होनी चाहिए, कभी भी पूछा जा सकता है। क्लाउड बर्स्ट मतलब होता है short duration intense rainfall events over a small area. मतलब एक छोटे से जगह में बहुत ही खतरनाक बारिश होना। एक होती है मूसलाधार बारिश। मूसलाधार बारिश अपने आप में वर्ड है जो बहुत हैवी बारिश को इंडिकेट करता है, लेकिन उससे भी खतरनाक बारिश होना मतलब एक घंटे के अंदर अंदर बाढ़ आ जाना, ऐसा कह सकते हो। वैसे बाढ़ आने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पर थोड़े टाइम में बाढ़ आ जाती है इस क्लाउड बर्स्ट के समय पर, बादल फटने के समय पर इतनी खतरनाक बारिश होती है। तो ये एक ऐसा ऐसा वेदर फिनोमेना आपको देखने को मिलेगा कि एक छोटे से एरिया में 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में बारिश होना स्टार्ट हो और वो बारिश एक घंटे के अंदर अंदर 100 mm को क्रॉस कर जाए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो क्लाउड बर्स्ट क्या है? क्लाउड बर्स्ट बेसिकली बारिश है, लेकिन एक घंटे के अंदर 100 mm को क्रॉस कर जाए। जब एक घंटे में 100 mm को बारिश क्रॉस कर जा रही है तो उसको क्लाउड बर्स्ट बोला जाता है। 100 mm अपने आप में बहुत बहुत ज़्यादा हो गया। तो एक क्लाउड बर्स्ट या बादल फटना एक नेचुरल फेनोमेना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है हमेशा देखने को मिलता है, एक अनएक्सपेक्टेड होता है, बहुत कमी से देखने को मिलता है। एकदम से यहाँ पर एक हैवी रेन स्टॉर्म आता है जिसकी वजह से यहाँ पर तुरंत 100 mm की बारिश हो जाती है ज़री सी देर में, घंटे भर के अंदर अंदर।
अब इस क्लाउड बर्स्ट के परिणाम क्या देखने को मिल सकते हैं? परिणाम में पहला फ्लैश फ्लड, अचानक से बाढ़ आ जाना, घंटे भर के अंदर अंदर बाढ़ आ जाना, लैंडस्लाइड हो सकता है, भूस्खलन देखने को मिलेगा, ज़मीनें खिसकती हुई नजर आएंगी, मड फ्लोज होने लगेगा, जो कीचड़ है वो बहुत इकट्ठा हो जाएगा। तो इस प्रकार की जो सिनेरियोज है वो यहाँ पे नज़र आ सकते हैं क्लाउड बर्स्ट की वजह से। समझ गए? तो ये था यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। आगे आते हैं नाउ फाइनली आते हैं हम लोग अपने थंबनेल वाले आर्टिकल की तरफ। तो यूएस ने अभी 105 एंटीक्विटीज़, जो हमारी कलाकृतियाँ हैं, जो बहुत पुराने ज़माने की हैं, हमारे भारत की विरासत हैं, हमारा इंडिया का वो हेरिटेज है, है ना, हमारे कल्चर को दर्शाती हैं। तो पुराने ज़माने की जो मूर्तियाँ हैं, कलाकृतियाँ हैं, वो यहाँ पर जो विदेशी देश हैं, खासकर ये यूएसए है, ब्रिटिशर्स हैं, ये सब चुरा चुरा के ले गए थे इंडिया से, सब चोरी करके ले गए थे। तो काफ़ी सारे एंटिक्विटीज़ अभी भी अमेरिका में रखी गई हैं। तो अभी यहाँ पे अमेरिका ने 105 एंटिक्विटीज़ को इंडिया को लौटाने का जो ये बात है वो की है, क्योंकि ये एग्रीमेंट के बेसिस पर हुआ है। मैं आपको बता दूं, आपको पता होगा हाल ही में जो हमारे प्रधानमंत्री हैं वो यूएसए गए थे, है ना। जब अमेरिका गए थे तभी यहाँ पर ये एग्रीमेंट किया गया कि जो 100 से ज़्यादा एंटिक्विटीज़ हैं वो यहाँ पे हम यूएसए से लेंगे। और ये बात यहाँ पर पीएम ने स्पीच के अंदर भी बोली थी कि हम खुश हैं कि अमेरिका सरकार ने यहाँ पर डिसाइड किया है 100 से ज़्यादा इंडिया की चुराई हुई एंटिक्विटीज़ को वापस करने के लिए। अब खैर वो बात अलग है कि हाँ चोरी हुई है, गलत रास्ते से ये अमेरिका पहुंची हैं, लेकिन अमेरिका का जो डिसीजन है इंडिया को ये एंटिक्विटीज़ वापस रिटर्न करने का, इसको हम रिस्पेक्ट करते हैं। प्लस ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि किस प्रकार का इंडिया अमेरिका के बीच में एक इमोशनल बॉन्ड है। ठीक है, ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो यूएस ने कल के दिन 105 एंटिक्विटीज़, ऐसी पुरानी पुरानी हमारी मूर्तियाँ और कलाकृतियाँ जो कि यहाँ पर ये चुरा कर ले गए थे, उसको वापस कर दिया है। ठीक है, समझ में आ गया। और बोला यह जा रहा है कि इंडिया यूएस दोनों मिलकर इस टॉपिक के ऊपर काम भी कर रहे हैं। दोनों ने मिलकर यहाँ पे अग्री किया है कि हम साथ में मिलकर काम करेंगे कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट के बेसिस पर, कि जिससे आने वाले समय पर, आने वाले भविष्य में इस प्रकार की इलीगल ट्रैफिकिंग को रोका जाएगा। ठीक है, आने वाले भविष्य में अगर कोई किसी देश से कल्चरल आर्टिफैक्ट्स की ट्रैफिकिंग होती है, इस प्रकार से कलाकृतियाँ और मूर्तियाँ की तस्करी होती है, तो उसको रोका जाएगा, दोनों देश मिलकर उसके ऊपर काम करेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो एक अंडरस्टैंडिंग लेवल काफ़ी बड़े लेवल पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब जो खासकर हमारे इंडिया के एम्बेसडर हैं यूएस के अंदर में तरनजीत सिंह जी, उनका यहाँ पर कहना यह है कि जो लोग समझ रहे हैं, यानी कि इंडिया के लोगों के लिए ना ये कोई कला नहीं है, ये बेसिकली हमारा जो देश का कल्चर है, ठीक है, हमारी संस्कृति है, हमारे देश का जो हेरिटेज है, हमारी विदेश की विरासत है, ये हमारे देश का कल्चर है, ये हमारे लिए कोई ऐसे कला नहीं है ये। ठीक है, ये बात भी यहाँ पर आप कह सकते हो इन्होंने मेंशन की है, जो कि हम लोगों ने आज के थंबनेल भी मेंशन किया है, है ना, कि ये कला के टुकड़े नहीं हैं, भारतीय विरासत है। तो यूएस ने यहाँ पर इन चीज़ों के बेसिस पर हमारे जो ये एंटिक्विटीज़ हैं उसको यहाँ पर लौटाया है।
जो ये 105 एंटिक्विटीज़ लौटाई जा रही हैं ना, इनमें से 47 तो ईस्टर्न इंडिया को बिलोंग करती हैं, 27 सदर्न इंडिया को, बाकी जो 22 हैं वो सेंट्रल इंडिया को और 6 हैं वो नॉर्थ इंडिया को और 3 वेस्टर्न इंडिया को यहाँ पर बिलोंग करती हैं। इन इन जगह से चुरा कर ले जाई गई हैं। और ये एंटिक्विटीज़ कितनी पुरानी हैं, बोला बोला जा रहा है कि सेकेंड सेंचुरी से लेकर थर्ड सेंचुरी सीई से लेकर, ठीक है, सेकेंड थर्ड सेंचुरी सीई से लेकर एटीन से लेकर नाइनटीन सेंचुरी के बीच के समय के यहाँ पर ये टेराकोटा फिगर्स हैं जो चिकनी मिट्टी से बनाए गए मूर्तियाँ हैं, पत्थर हैं, मेटल्स हैं, वुड हैं, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं ले जाए गए हैं। और 105 में से 50 तो ऐसे यहाँ पर एंटिक्विटीज़ है जिनका रिलीजियस सिग्निफिकेंस है, डायरेक्टली यहाँ पे हमारे किसी ना किसी रिलीजन से संबंधित हैं वो। और बताया जा रहा है पिछले कुछ समय पर खासकर यहाँ पर पीएम मोदी के अंडर में कई सारी इस प्रकार की एंटिक्विटीज़ वापस से इंडिया लाई गई हैं। पीएम मोदी के सेशन के समय पर जैसे 2016 का जो विजिट हुआ था यूएसए में उनका, तब 16 आर्टिफैक्ट्स को यहाँ पे अमेरिका ने भारत को दिया था। फिर उसके बाद 2016 के बाद 2021 में आप देखोगे तो अगेन अमेरिका ने फिर यहाँ पर एक सौ सत्तावन एंटिक्विटीज़ को दिया। फिर 2022 में आप देखोगे तो फिर से यहाँ पर यूएसए ने 307 एंटिक्विटीज़ भारत को दी थी। अभी तक कह सकते हो चार मिलियन डॉलर की एंटिक्विटीज़ इंडिया में आ चुकी हैं। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा सामान यहाँ पर ये इंडिया से चोरी करके लेके गए हैं इतिहास में और उसको वहाँ पे रख रखा है, ठीक है। तो वो चीज़ें वापस से इंडिया मंगाई जा रही हैं, समझ गए। तो ये था यहाँ पर पूरा का पूरा टॉपिक। लेकिन क्या ये आर्टिकल एग्जाम में काम में आएगा? देखो यार डायरेक्टली तो नहीं आएगा क्योंकि ऐसे आर्टिकल पब्लिश होते रहते हैं, ये यहाँ से मंगाया वो वहाँ से मंगाया, एग्जामिनेशन में आपसे नहीं पूछा जाएगा। लेकिन एग्जामिनेशन में आपसे कुछ और चीज़ें पूछी जा सकती हैं। एंटिक्विटीज़ को लेकर भारत में कानून क्या है, एंटिक्विटीज़ एग्जैक्टली क्या होती है, किसको एंटिक्विटी बोला जाता है, इसको लेकर भी एक टर्म है, वो चीज़ आपने ज़रूर से क्लियर होनी चाहिए। तो पहली चीज़, एंटिक्विटी होती क्या है। अब एंटिक्विटी को डिफाइन करने के लिए हमारे पास में एक पर्टिकुलर एक्ट है, लॉ है, उसका नाम है antiquities and art treasures act of 1972। ये जो कानून है ये आया था 1 अप्रैल 1976 में और इसने यहाँ पर यह बताया कि एंटिक्विटी की डेफिनेशन क्या होती है। एंटिक्विटी बेसिकली एक ऐसा ऑब्जेक्ट है या कोई वर्क ऑफ आर्ट है जो कम से कम 100 साल से एग्जिस्ट कर रहा हो, एटलीस्ट 100 साल से एग्जिस्ट कर रहा हो, 100 साल पुराना तो होना ही चाहिए, एटलीस्ट बोल रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी हो सकता है, एटलीस्ट कम से कम तो 100 साल पुराना होना चाहिए। और इस एंटिक्विटी में आपका कोई सिक्का भी हो सकता है, स्कल्पचर्स हो सकती हैं, मूर्तियाँ हो सकती हैं, पेंटिंग्स हो सकते हैं, एपिग्राफ हो सकता है, कुछ आर्टिकल्स हो सकते हैं, कुछ और आइटम्स हो सकते हैं जो हमारे साइंस को दर्शा रहे हो, आर्ट को, literature, religion, custom, morals, politics को दर्शा रहे हो, ठीक है, वो चीज़ें एंटिक्विटी हो सकती हैं। लेकिन एटलीस्ट हंड्रेड साल का एग्जिस्टेंस तो होना चाहिए।
ये बात हो गई हमारी बाकी सारी चीज़ों के लिए। लेकिन जो हमारे मैन्यूस्क्रिप्ट्स होते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स भी एंटीक कहलाते हैं प्राचीन काल के। वो डॉक्यूमेंट्स आपके साइंटिफिक, हिस्टोरिकल, लिटरेचर से रिलेटेड एस्थेटिक वैल्यू यहाँ पर उनकी होती है। लेकिन जो हमारे मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो होंगे ना, मैन्यूस्क्रिप्ट जो रिकॉर्ड्स होती हैं, ये कम से कम 75 ईयर पुरानी होनी चाहिए। 75 ईयर से कम नहीं, कम से कम 75 ईयर पुरानी होनी चाहिए, तब जाके यहाँ पर उसको एंटिक्विटी वाली कैटेगरी में रखा जाएगा। समझ गए? अब एंटिक्विटी की सुरक्षा करने के लिए यहाँ पे कुछ प्रोटेक्शन इनिशिएटिव चलाए गए हैं। जैसे भारत के अंदर में अगर मैं आपको बताऊं, item number 67 of the union list, क्योंकि आपको पता है सेवन शेड्यूल के अंदर में हमारे पास में यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है। Union list, state list, concurrent list. Union list में जो जो टॉपिक हैं उन टॉपिक के ऊपर हमारी केंद्र सरकार कानून बनाती है। स्टेट लिस्ट में जो जो टॉपिक्स हैं उस पर केंद्र सरकार कानून बनाती, सॉरी राज्य सरकार, ये राज्य सरकार की बात कर रहा हूँ, स्टेट की राज्य सरकार कानून बनाती है, यहाँ पर केंद्र सरकार बनाती है यूनियन लिस्ट में। और कंकरेंट लिस्ट के अंदर जो टॉपिक्स आते हैं वहाँ पर हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर लॉज को बनाते हैं। लेकिन जब बात आती है एंटिक्विटीज़ के प्रोटेक्शन की, तो भारत के अंदर में जो आइटम नंबर 67 है यूनियन लिस्ट के अंदर में, अब अप्रॉक्सली जैसे मैंने आपको देखो बता दिया है कि यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट के अंदर जो आइटम्स हैं वहाँ पर हमारी केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट लॉज बनाती है, ठीक है। तो आइटम नंबर 67 यूनियन लिस्ट हो गया, आइटम नंबर 12 स्टेट लिस्ट हो गया, आइटम नंबर 40 ये कंकरेंट लिस्ट हो गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। ये डील करता है हमारे भारत के विरासतों से, हमारे देश के हेरिटेज से, ठीक है। और देश के हेरिटेज में ये एंटिक्विटीज़ आती हैं, समझ गए। तो स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट तीनों जगह पर यहाँ पर इसकी चर्चा हो रही है। देश की आज़ादी से पहले जो ये एंटिक्विटीज़ एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट है ये भी पास किया गया था। कब? अप्रैल 1947 में, क्योंकि देश आज़ाद होता है 15 अगस्त 1947 में, लेकिन उसी साल कुछ महीने पहले अप्रैल 1947 में एक कानून पास हुआ था ताकि जो एंटिक्विटीज़ हैं इनके एक्सपोर्ट को कंट्रोल किया जा सके, रोका जा सके और कोई भी एंटिक्विटी बिना किसी लाइसेंस के एक्सपोर्ट नहीं की जा सकती। ये हुआ। फिर उसके बाद में तीसरा और कदम उठाया गया इसको प्रोटेक्शन देने के लिए, एक नया एक्ट आया, आमसर एक्ट। इसकी फुल फॉर्म है ancient monuments and archaeological sites and remains act. ये जो एक्ट है इसको लाया गया था 1958 में, ताकि जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, जो प्राचीन काल के यहाँ पर जो स्मारक हैं, एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स हैं, आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, इनको डिस्ट्रक्शन से बचा सके, इनका गलत उपयोग ना हो सके, यहाँ पे कोई तोड़फोड़ ना हो सके, यानी कि हमारे ओवरऑल मॉन्यूमेंट्स को, जो भी स्मारक है उनकी सुरक्षा के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए ये जो एक्ट है वो लेकर आया गया था। तो हमारे पास में टोटल इस प्रकार से तीन चीज़ें देखने को मिल सकती हैं जो हमारे एंटिक्विटीज़ की प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करवाती हैं।
और ये तो बात की हमने स्पेशली इंडिया की, बाकी दुनिया में भी इंटरनेशनल लेवल पर भी कुछ इस प्रकार से कानून हैं, लॉज हैं, इंटरनेशनल अग्रीमेंट्स हैं जो कि यहाँ पर इनकी प्रोटेक्शन की बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यूनेस्को ने यहाँ पर 1970 का 1970 का यहाँ पर एक कन्वेंशन तैयार किया, जहाँ पर इस कन्वेंशन में, इस अग्रीमेंट में साफ साफ बोला गया है कि इस कन्वेंशन का मेन मकसद है कि जो भी हमारा कल्चरल प्रॉपर्टी होगा किसी देश की, उसका ट्रांसफ़र को रोका जाएगा, उसका एक्सपोर्ट प्रोहिबिट किया जाएगा, प्लस यहाँ पर जो इलीगल तरीके से इंपोर्ट होता है उसके ऊपर रोक लगाई जाएगी। ठीक है, बाकी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने भी एक रेजोल्यूशन पास किया था 2015 और 2016 में, और उस रेजोल्यूशन के अंदर भी मांग की गई थी कि जो कल्चरल हेरिटेज साइट्स हैं हमारे देश के अंदर में उसको प्रोटेक्शन दिया जा सके। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जैसे हमने अमेरिका से एंटिक्विटीज़ को मांगा तो इसके पीछे का प्रोसीजर क्या था? क्या हम ऐसी मांग लिए? क्या ऐसे तो हम सब कुछ मंगा सकते हैं जो भी यहाँ पर चुरा चुरा कर ले, ले जाया गया है इंडिया से बाहर अलग अलग देशों के अंदर में? तो देखो इसके पीछे का एक प्रोसीजर होता है, कुछ चीज़ें फॉलो करनी होती है। जैसे पहली चीज़, एंटिक्विटीज़ भी तीन कैटेगरीज में बांटी गई हैं कि वो कौन सी कैटेगरी की है उसके हिसाब से मांगा जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसी एंटिक्विटीज़ हैं, कुछ ऐसी कलाकृतियाँ हैं जो देश की आज़ादी से पहले बाहर ले जाई गई, समझ गए, एक कैटेगरी ये हो गई। दूसरी कैटेगरी क्या है, कुछ एंटिक्विटीज़ जो कि देश की आज़ादी के समय पर, यानी कि जब देश आज़ाद हुआ 1947 में, 1947 से लेकर 1976 के बीच में जो सामान ले जाया गया चुरा चुरा कर। फिर उसके बाद में थर्ड कैटेगरी है कि 1976 के बाद से अब तक यहाँ पर जो भी सामान ले जाया गया है इंडिया से बाहर। तो ये तीन प्रकार की एंटिक्विटीज़ कैटेगरीज को बांटा गया है और तीनों तरीके से जो तीनों अलग अलग समय पर बाहर ले जाई गई एंटिक्विटीज़ है ना, इनको मांगने का प्रोसीजर अलग अलग है। फॉर एग्जाम्पल जो देश की आज़ादी से पहले एंटिक्विटीज़ बाहर गई हैं उनको मांगने के लिए, उनको वापस से अपने पर्टिकुलर कंट्री में लाने के लिए बायलेटरली बात करनी पड़ती है एक पर्टिकुलर कंट्री से जहाँ पर वो सामान है, उसके साथ में बायलेटरली यहाँ पर यह मुद्दा उठाना पड़ता है या इंटरनेशनल लेवल पर इस मुद्दे को उठा सकते हो। जैसे नवंबर 2022 में महाराष्ट्र की सरकार ने अनाउंस किया कि हम कोशिश करेंगे और काम करेंगे कि जो छत्रपति शिवाजी महाराज जी की जो तलवार है उसको लंदन से वापस मंगाया जाए। ठीक है, ये हो गई कैटेगरी जब देश की आज़ादी से पहले चले जाता है एंटिक्विटी। उसके अलावा जो दूसरी और तीसरी वाली कैटेगरीज हैं जो मैंने अभी आपको पढ़ाई थी, उस कैटेगरी में अगर आपका एंटिक्विटी आता है और उसको वापस इंडिया मंगाना है तो उसके लिए यहाँ पर अगेन बायलेटरली ये मुद्दा उठाना पड़ेगा, प्लस एक प्रूफ देना पड़ेगा ओनरशिप का कि हाँ ये हमारे देश को बिलोंग करता है एंटिक्विटी, और इसमें आपको यूनेस्को का कन्वेंशन भी हेल्प करेगा, तो उसके बेसिस पर वो एंटिक्विटीज़ इंडिया वापस से मंगाई जा सकती हैं। समझ गए? तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर मुद्दा था, आर्टिकल था, जिसके बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन में काफ़ी सारी चीज़ें थी जो डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती हैं। आगे आते हैं, नाउ आएंगे वर्ल्ड पेज पर। वर्ल्ड पेज पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं और एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला यहाँ पर यह वाला, इसको जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के सेक्शन से लिंक कर सकते हो। कल मैंने आपको एक बीमारी के बारे में पढ़ाया था और वो बीमारी थी कौन सी?
अरे याद नहीं आ रहा यार, मेरा ही दिमाग कमज़ोर हो गया। वो पार्किंसन डिजीज़ के बारे में पढ़ाया था, है ना, पार्किंसन डिजीज़ के बारे में कल पढ़ाया था। आज हम थोड़ा एल्जीमर के बारे में पढ़ेंगे। एल्जीमर, पार्किंसन, ये सारी बीमारियां दिमाग से रिलेटेड हैं। एल्जीमर वाली जो डिजीज़ है ना, इसको लेकर कोई दवाई नहीं थी। अभी कुछ समय पहले एक नई दवाई आई है मार्केट के अंदर में, वो दवाई के बारे में भी मैंने डिस्कशन किया था आपके साथ में। अभी क्या है, दूसरी दवाई बन चुकी है। सेकेंड नया जो ड्रग है वो यहाँ पर आ चुका है, जो कि कहीं ना कहीं अपने प्रॉमिस को पूरा कर रहा है एल्जीमर बीमारी को ठीक करने का। जो दो दूसरा एक्सपेरिमेंटल एल्जीमर ड्रग है वो कहीं ना कहीं काफ़ी बेहतर पाया गया है, जो कि यहाँ पर एक इंसान को एल्जीमर वाल एल्जीमर का ट्रीटमेंट दे सकता है। अब हमेशा हमेशा के लिए तो नहीं ठीक कर सकता। एक इंसान को डायबिटीज़ हो गई, शुगर हो गया, तो वो उसका ट्रीटमेंट ऐसा नहीं है कि हाँ वो ठीक हो जाएगा पूरा, उसको मेंटेन करके चलना पड़ेगा अपना डाइट, ठीक है, समझ गए। तो उसी प्रकार से जो एल्जीमर है इसका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, मतलब कि ठीक हो जाएगा पूरा, बस यह है कि यहाँ पर अब इसके असर को ये कम कर देगा, एल्जीमर के असर को कम कर देगा, यहाँ पे इंसान की ज़िंदगी बढ़ा देगा। तो ये यहाँ पर इस दवाई का पर्पज़ है। तो जो हमारा यहाँ पर ये एल्जीमर की दवाई है ना, जिसका नाम है डोनानेमेब, डोनानेमेब यहाँ पर आपने ध्यान में रखना है, ये यहाँ पर इसका नाम है। और क्लियर होते ही आप कह सकते हो कि ये दूसरी मेडिसिन बन चुकी है जो कि अवेलेबल है। इससे पहले वाली मेडिसिन कौन सी थी मार्केट में जो अभी रिसेंटली अप्रूव हुई है, उसका नाम है लेकेम्बी। मैंने आपको पढ़ाई भी था, याद होगा, लेकेम्बी। लेकेम्बी जो है ये जापानीज ड्रग मेकर आईसी की साइड से बनाई गई है, इसको भी अप्रूवल मिल चुका है। ये भी एल्जीमर एल्जीमर वाली बीमारी में काफ़ी कारगर साबित हुई है। नाउ अब यहाँ पर डोनामेब भी आ चुकी है। जो डोनामेब है और लेकेम्बी है, ये दोनों दोनों दवाइयाँ जो है लैब मेड हैं, लैब के अंदर बनाई गई हैं, लैब मेड एंटीबॉडीज़ के माध्यम से बनाई गई हैं। और इसका मेन काम यही है कि जो ब्रेन में जो एमिलॉइड नाम का प्रोटीन जम जाता है, जिसकी वजह से एल्जीमर होता है, उस एमिलॉइड प्रोटीन को सीधा टैकल करना, उससे लड़ना। बाकी साइंटिस्ट ने यहाँ पर बोला ही है कि देखो ये जो एल्जीमर है ये आज के समय की एक ख़तरनाक बीमारी है और इसका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक इंसान की ज़िंदगी को सुधार सकता है जो भी एल्जीमर से पीड़ित होगा। लेकिन करना क्या है, अब इस आर्टिकल में बहुत सारी और भी चीज़ें जो एग्जामिनेशन में पूछी जाएंगी, बस खाली स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलो, बैकग्राउंड डेटा वाला जो नोट्स हैं वो पाते हुए चलो, ठीक है। तो ये मैंने आपको इसके बारे में बताया कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। देखो मार्केट में बहुत ही कम दवाइयाँ हैं, बहुत ही कम या ना के बराबर दवाइयाँ हैं जो कि एक इंसान की मेमोरी को इम्प्रूव कर सकें। लेकिन एल्जीमर वाले केस में कोई दवाइयाँ नहीं हैं। एल्जीमर वाले केस में सीधा यहाँ पर आपने क्या करना है, अपने ब्रेन को प्रोटेक्शन देनी होती है और सीधा दिमाग के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, लोग भूलना शुरू कर देते हैं, बोल नहीं पाते हैं सही से, बॉडी पर बैलेंस नहीं बना पाते हैं सही से, जैसे पार्किंसन के अंदर में होता है वैसे यहाँ पर एल्जीमर में होता है। एक इंसान की जो ज़िंदगी है वो काफ़ी कम हो जाती है, आप ऐसा भी कह सकते हो, ठीक है। ये वाली प्रॉब्लम्स यहाँ पर एल्जीमर वाले जो पीपल है वो यहाँ पर सफ़र करते हैं। एल्जीमर क्या है बेसिकली, एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, दिमागी संबंधित बीमारी है, जो क्या करता है, हमारे ब्रेन के अंदर जो सेल्स प्रेजेंट है आपस में कम्युनिकेट करने का काम करते हैं सेल्स, उसी के माध्यम से ब्रेन काम कर रहा है, उन ब्रेन सेल्स को डीजनरेट करके उनको मार देता है ये एल्जीमर बीमारी।
और वो सेल्स मरने की वजह से एक इंसान को मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम आती है, चीज़ों को भूलना शुरू कर देगा, प्लस यहाँ पे सही से बोल नहीं पाएगा, लिख नहीं पाएगा, अच्छे जजमेंट नहीं ले पाएगा लाइफ के अंदर में, मूड के अंदर बार बार स्विंग्स होंगे, चेंजेस होने स्टार्ट हो जाएंगे, उसकी पर्सनैलिटी ख़राब हो जाएगी, हर समय कन्फ्यूजन में रहेगा, टाइम और प्लेस को लेकर कन्फ्यूजन में रहेगा। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे नज़र आने लगती हैं जब एक पर्टिकुलर पर्सन इस प्रकार की अल्जाइमर डिजीज़ से गुजर रहा होता है। तो फर्स्ट स्टेज में बोला जा रहा है कि जो सिम्टम्स होते हैं अल्जाइमर बीमारी के, ये बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं, ठीक है, और कभी-कभी यहाँ पर ये सिम्टम काफ़ी खतरनाक भी हो सकते हैं, ये लक्षण। तो अल्जाइमर जो है एक मोस्ट कॉमन कारण देखने को मिल जाएगा डेमेंशिया का, खासकर ओल्डर पीपल के अंदर ज़्यादातर होता है, जो बूढ़े लोग हैं उनमें ज़्यादातर ये अल्जाइमर देखने को मिलेगा। और अल्जाइमर के पीछे का रीज़न क्या है? एबनॉर्मल बिल्डअप ऑफ प्रोटीन, यानी एक प्रोटीन है एबनॉर्मल तरीके से वो जम जाता है, जिसको हम लोग अमिलॉइड के नाम से जानते हैं। और वो जो अमिलॉइड प्रोटीन है उसके जमने की वजह से दिमाग के अंदर में येलो कलर का प्लेक बनने लगता है, जो हमारे ब्रेन सेल्स को बर्बाद करने लगता है, ब्रेन सेल्स को मारने लगता है। तो दो प्रकार के प्रोटीन हैं, एक तो है अमिलॉइड और दूसरा है ताऊ। ये दो प्रोटीन्स क्या करते हैं, हमारे ब्रेन को डैमेज कर देते हैं इस अल्जाइमर डिजीज़ के केस में। अगर मैं आपको यहाँ पर एक इमेज दिखाऊं तो इस इमेज में आप और अच्छे से कैप्चर कर पाओगे जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। यहाँ पर आप देख पाओगे एक ब्रेन का स्ट्रक्चर है, इस ब्रेन में नंबर वन डला हुआ है, नंबर वन ये है, है ना, नंबर टू और नंबर थ्री। नंबर वन में बोला जा रहा है कि ब्रेन के अंदर आपके जो प्रोटीन है, ताऊ और एमिलॉइड प्रोटीन, ये दोनों इकट्ठे हो गए, इकट्ठे हो रहे हैं और ब्रेन में धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। और इनके बढ़ने की वजह से सेकंड नंबर पर आप देखोगे तो जो प्रोटीन है ये आपके ब्रेन सेल्स को पूरी तरह से डैमेज कर रहा है, ब्रेन सेल्स को मारता हुआ नजर आ रहा है, ब्रेन सेल्स का कनेक्शन तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। थर्ड में आपके ब्रेन सेल्स पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे, ब्रेन का साइज़ भी छोटा हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा अल्जाइमर वाले केस में होता है कि जो ब्रेन का साइज़ है वो काफ़ी छोटा हो जाता है। देखो एक हेल्दी ब्रेन कितना बड़ा होना चाहिए, इतना बड़ा जो मैंने यहाँ पर ये पूरा का पूरा ड्रॉ किया है, लेकिन यहाँ पर जो अल्जाइमर से सफ़र कर रहा होता है इंसान है उसका ब्रेन का साइज़ भी इतना छोटा हो जाता है, यानी नॉर्मल ब्रेन से भी श्रंक हो जाता है। समझ गया कि अल्जाइमर का केस क्या है। तो एक इनक्यूरेबल डिजीज़ है, ठीक नहीं हो सकती, इससे डेथ इंसान की होना निश्चित है, लेकिन उसको लंबा खींचा जा सकता है, एक इंसान की उम्र को थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। महिलाओं में ज़्यादा रिस्क देखने को मिलता है इस अल्जाइमर का as compare to the man. बाकी ट्रीटमेंट मैं आपको बता ही चुका हूँ, करेंटली कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। दो दो दवाइयाँ आ चुकी हैं मार्केट के अंदर में, एक का नाम डोनानेमैब और दूसरे का नाम यहाँ पर लेकेम्बी, ठीक है। तो ये आपको दोनों दवाइयों के नाम देखने को मिल जाते हैं। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में बात की जा रही है Russia exits UN broker deal to export Ukrainian grain via Black Sea. देखो पिछले साल फरवरी के महीने में यानी 2022 में रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ और वो रशिया यूक्रेन के वॉर को आज लगभग एक साल से ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। अब रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से दुनिया भर के ऊपर कई सारे अलग-अलग तरीके से इम्पैक्ट पड़ा, जैसे कि दुनिया भर में जो खाने पीने की चीज़ें हैं, इवन जो वीट है, जो गेहूं है, उसकी ऊपर जो महंगाई है वो काफ़ी बढ़ती हुई नज़र आई। महंगाई क्यों बढ़ती हुई नज़र आई गेहूँ की? क्योंकि यहाँ पर जो यूक्रेन है, यूक्रेन कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है वीट का, गेहूं का। अब ये वॉर की वजह से यूक्रेन कहीं ना कहीं वो जो गेहूं है वो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर में नहीं पहुंचा पाया, ठीक है, इंटरनेशनल मार्केट में उस गेहूं को नहीं पहुंचा पाया। ऐसे गेहूं के साथ साथ कई सारे और भी अनाज हैं जो कि यूक्रेन सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है दुनिया भर के अंदर में, लेकिन वॉर की वजह से इंटरनेशनल मार्केट में ये सारी चीज़ें नहीं पहुंच पा रही थी, जिसकी वजह से जो सप्लाई है वो कम हो गई, लेकिन डिमांड लोगों की उतनी ही थी। ग्रेन की डिमांड बराबर चल रही थी, पुअर कंट्रीज़ में भी डिमांड चल रही थी, लेकिन इसकी सप्लाई एकदम से कम कर दी गई। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, इकॉनमी के अंदर आपने पढ़ा भी होगा कि किसी पर्टिकुलर चीज़ की अगर जो डिमांड है वो बढ़ जाए और सप्लाई उसकी कम हो जाए तो इसका मतलब उसके दाम बढ़ेंगे। तो ऐसा ही हुआ कि यहाँ पर जो हमारे ग्रेन्स हैं इनके जो दाम हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आए और जो हमारी पुअर कंट्रीज़ हैं उन्होंने बुरी तरह से सफ़र करना स्टार्ट किया। जब सिचुएशन ख़राब हो रही थी तो यहाँ पर टर्की जो है, टर्की नाम का जो कंट्री है वो यहाँ पर रशिया और यूक्रेन के बीच में आता है एक डील करवाने के लिए। उसको यहाँ पर नाम दिया गया Black Sea grain initiative deal. और इस डील के माध्यम से यहाँ पर यह डिसाइड किया गया कि यूक्रेन से कुछ जहाज़ निकलेंगे। यूक्रेन का जो पोर्ट है ना, इस वाले पिक्चर में आप देखो, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऊपर ब्लैक सी है, इधर टर्की है, इधर बल्गेरिया, रोमानिया, उसके बाद यहाँ पर यूक्रेन है, रशिया है। ये सब कंट्रीज़ क्या कर रही हैं, ब्लैक सी के साथ में अपने बाउंड्रीज़ को शेयर कर रही हैं। यूक्रेन का एक पोर्ट है यहाँ पर ओडेसा, उसके अलावा यहाँ पर दो पोर्ट और हैं। इस प्रकार से बंदरगाह हैं ब्लैक सी के पास में। और ये क्रीमिया वाला रीजन है जो कि अभी रशिया के हाथ में है, रशिया के कब्जे में है। 2014 में रशिया ने इसको कब्जा लिया था। अब बात यहाँ पर यह है कि यूक्रेन की साइड से इस प्रकार से जहाज़ में या गेहूं भरकर या अनाज भरकर निकलना था और इस रास्ते से निकलकर ये इंटरनेशनल मार्केट में पहुंचना था। लेकिन रशिया अटैक कर रहा है इधर से, तो यूक्रेन को डर था कि इनके जहाज़ों के ऊपर अटैक ना हो जाए, इस चक्कर में यहाँ पर एक्सपोर्ट वगैरह बंद हो गया। टर्की नाम का देश बीच में आया और इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक डील करवाई, Black Sea grain initiative deal. इस डील के अंदर यहाँ पर यह डिसाइड किया गया कि यूक्रेन के ये जो किनारे के बंदरगाह हैं, इन बंदरगाह से जहाज़ निकलेगा, ये अनाज लेकर और सीधा इंटरनेशनल मार्केट में जाएगा। रशिया एक बेसिकली कॉरिडोर इनको प्रोवाइड करवाएगा, इतना एरिया, इस वाले एरिया में अटैक नहीं करेगा, इनके जहाज़ों के ऊपर कोई अटैक नहीं होगा। तो ये डील यहाँ पर हो चुकी थी, पिछले साल ये डिसाइड कर लिया गया था और रशिया मान गया, जिसकी वजह से यहाँ पर अभी तक जो गेहूँ वगैरह वो इंटरनेशनल मार्केट में पहुँच रहा था। अब क्या है दोस्तों, 17 जुलाई आ रही है, तो 17 जुलाई आ रही है तो क्या हो गया, अब 17 जुलाई आ भी क्या रही है, कल 17 जुलाई निकल चुकी है। 17 जुलाई को यहाँ पर ये जो अग्रीमेंट है ये एक्सपायर हो चुका है। अब एक्सपायर होने के बाद में रशिया को वापस से यहाँ पर ये एग्रीमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, वापस से इस एग्रीमेंट को एक्सटेंड करना पड़ेगा, आगे बढ़ाना पड़ेगा। पहले ही पिछले साल दो बार एक्सटेंड हो चुका है, एक बार और एक्सटेंड करने की बात की गई कि रशिया कोई अटैक मत करना, लेकिन अब की बार रशिया इसको एक्सटेंड नहीं कर रहा है। इस एग्रीमेंट के अंदर में रशिया अब की बार एग्जिट कर चुका है, वही चीज़ यहाँ पर बताई गई। तो रशिया ने यहाँ पर इस यूएन ब्रोकर डील से एग्जिट कर लिया है, ठीक है। और क्यों? क्योंकि अभी देखो एक कारण ये भी है कि अभी आपको पता होगा कल के दिन काफ़ी न्यूज़ आ रही थी, एक ब्रिज है, एक पुल है जो कि यहाँ पर रशिया को क्रीमिया से जोड़ता है, एकलौता ब्रिज कर्च ब्रिज। इस ब्रिज के ऊपर अटैक किया गया जिसकी वजह से इस ब्रिज के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ है, ब्रिज पूरी तरह से टूट गया है, रशिया के एक परिवार की मृत्यु भी हो चुकी है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इधर से यहाँ पर आप कह सकते हो रशिया ने जवाब भी दिया है, रशिया के डिफेंस मिनिस्ट्री ने कि ऑफकोर्स हम भी यहाँ से जवाब देंगे, अपना रिस्पॉन्स दिखाएंगे यूक्रेन को जिस प्रकार से उन्होंने अटैक किया है हमारे ब्रिजेस के ऊपर। एक कनेक्टिविटी जो क्रेमलिन को मतलब रशिया को सॉरी यूक्रेन से जोड़ती थी या क्रीमिया से जोड़ती थी, तो उस वाले ब्रिज को यहाँ पर तोड़ा गया जिसकी वजह से यहाँ पर अभी रशिया गुस्सा भी है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल देखते हैं क्या होता है। अभी के लिए यहाँ पर रशिया इस एग्रीमेंट से एग्जिट कर चुका है, बाहर आ चुका है, ये मैंने आपको समझा दिया। तो Black Sea grain initiative deal क्या है वो आपने समझा, ब्लैक सी कहाँ पर है वो आपने समझा। इस डील के बारे में मैंने आपको बता दिया क्योंकि यूक्रेन जो है दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है अनाज के मामले में, चाहे वो गेहूँ हो गया, चाहे वो मक्का हो गया या बाकी और चीज़ें हो गई। तो इवन यहाँ पर यूनाइटेड नेशन का जो फूड एड प्रोग्राम्स होते हैं उन प्रोग्राम के अंदर भी यूक्रेन एक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर की कैटेगरी में रखा गया है, समझ गए। तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा प्रोसेस है। यूएन और टर्की ने मिलकर ये एग्रीमेंट करवाया था, एग्रीमेंट खत्म हो रहा है, अब वापस से एग्रीमेंट बढ़ाने की जब बात आई है तो जो रशिया है वो यहाँ पर इसको अब मना कर रहा है कि मैं यहाँ पर अब आगे जो इस एग्रीमेंट को नहीं बढ़ाऊँगा। 17 जुलाई को एक्सपायर हो चुका है, रशिया यहाँ पर एग्री मना कर रहा है कि मैं यहाँ पर इसको वापस से रिन्यू नहीं करूँगा, वापस इस एग्रीमेंट में नहीं आऊँगा, ठीक है। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। आगे आते हैं, यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिलेंगे। सबसे पहला ये वाला देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ खास बात नहीं की गई है, लेकिन जो हमारे वन डे एग्जामिनेशन होता है ना, जो हमारे बैंकिंग और बाकी सारे एग्जामिनेशन होता है, वहाँ पर इस प्रकार के क्वेश्चन बनते रहते हैं। तो एक पर्सनैलिटी है न्यूज़ में जिनका नाम है मंगला नरेलकर, ठीक है। अब जो ये मंगला नरेलकर हैं तो एक मैथमेटिशियन थी हैं, रिसेंटली यहाँ पर इनकी डेथ हुई है, 80 की एज थी इनकी, 80 की उम्र थी, तो इनकी डेथ हुई है, एक कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा था, तो इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में बनी हुई है मंगला नरेलकर। तो मैथमेटिशियन है, साइंटिस्ट हैं और इनकी मृत्यु की वजह से यह न्यूज़ में है, तो आपसे यहाँ पर एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन बन सकता है। तो बात की जा रही है कि इन्होंने यहाँ पर मैथमेटिक्स के तौर में काफ़ी सारे अलग अलग रिसर्चेस किए हैं, काफ़ी सारी बुक्स लिखी हैं। इवन यहाँ पर इन्होंने 1967 से लेकर 1969 तक जो ये मैथमेटिक्स है इसको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड के अंदर पढ़ाया भी। उसके बाद यहाँ पर इंडिया में आकर जो यूनिवर्सिटी ऑफ पुणे है, जो आज के समय पर सावित्रीबाई फुले फुले पुणे यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर उन्होंने काम किया मैथमेटिक्स के डिपार्टमेंट के अंदर में, है ना। तो फिलहाल यहाँ पर इनकी डेथ हुई है, उसकी वजह से यहाँ पे न्यूज़ में है। तो नाम नाम थोड़ा सा ध्यान रखना है एग्जामिनेशन में, स्पेशली वन डे एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की जा रही है DRDO, that is defence research and development organisation. तो डीआरडीओ का जो प्रोपोल्शन सिस्टम है, एयर प्रोपोल्शन सिस्टम जिसको हम एआईपी बोलते हैं, इस सिस्टम के ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा जोर दिया जा रहा है। ठीक है, इसके ऊपर थोड़ा सा मेन फोकस किया जा रहा है। इंडिया एक्सपेक्ट ये कर रहा है तीन और स्कॉर्पियंस को। मैं आपको बताता हूँ मामला क्या है। देखो, भारत ने फ्रांस के साथ में नेगोशिएशन स्टार्ट किया। इवन अभी प्रधानमंत्री हाल ही में फ्रांस होकर भी आए हैं फ्रांस के नेशनल डे पर। तो इंडिया ने फ्रांस के साथ में नेगोशिएशन स्टार्ट किया तीन स्कॉर्पियंस को लेकर। स्कॉर्पियन सबमरीन की बात कर रहे हैं, सबमरीन यानी पनडुब्बियों की बात करें जो पानी के अंदर चलती है। तो इसको लेकर यहाँ पर जो हमारा नेवल ग्रुप है, फ्रेंच को डेवलपर हैं इन सबमरीन्स के, उन्होंने ऑलरेडी हंड्रेड करोड़ रुपीज़ यहाँ पर इन थ्री वर्कशॉप के अंदर में इन्वेस्ट कर दिया है, जिसके बेसिस के ऊपर यहाँ पर जो ये सबमरीन्स स्कॉर्पियन क्लास की इनके ऊपर काम चल रहा है। ठीक है, इवन यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ये ग्रुप है पूरा, ये ग्रुप आज के समय पर यहाँ पे काम कर रहा है किस चीज़ के ऊपर में, एआईपी को क्वालिफाई करने में। जो एआईपी सिस्टम है, एआईपी एक ऐसा सिस्टम है जिसको हम लोग एयर इंडिपेंडेंट प्रोपोल्शन बोलते हैं। इस एआईपी सिस्टम को डीआरडीओ ने बनाया है। तो इस पर्टिकुलर सिस्टम को स्कॉर्पियन क्लास वाली सबमरीन के अंदर में इंस्टॉल करने की बात की जा रही है। ठीक है, कि फ्रांस के साथ में जो सबमरीन मिल, बन, मिलकर बना रहे हैं, इसमें क्या होगा, ये एआईपी सिस्टम हम इसको इंस्टॉल कर देंगे और धीरे धीरे करके हम लोग अपनी सारी सबमरीन में एआईपी सिस्टम लगाएंगे, क्योंकि हमारी नेवी ने ऑलरेडी बोला है, एक प्लान बना रखा है कि जो ये एयर प्रोपोल्शन सिस्टम है, ये जो मॉड्यूल्स हैं ये हम लोग अपनी सभी स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन्स के अंदर में लगाएंगे। ठीक है, और इसकी शुरुआत यहाँ पर जैसे आईएनएस कलवरी से होगी 2024 के अंत तक यहाँ पर इसके अंदर भी हम लोग ये लगाने वाले हैं। इससे क्या होगा, इस सिस्टम को, इस एआईपी सिस्टम को लगाने से सबमरीन का जो पावर है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो होता क्या है, जनरली जो हमारी नॉर्मल सबमरीन्स, नॉर्मल पनडुब्बियाँ होती हैं ना, वो पानी के अंदर लंबे समय तक नहीं रह पाती हैं, जिसको हम लोग कन्वेंशनल सबमरीन बोलते हैं। उनको हर सप्ताह एक ना एक बार बाहर निकल कर आना पड़ता है। बाहर निकलने के बाद में यहाँ पर आप कह सकते हो अपने आप को रिचार्ज करके वापस यहाँ पे समुद्र के अंदर में जाना पड़ता है। ये सबमरीन्स का नॉर्मल प्रोसेस है। लेकिन आप कह सकते हो कि ये जो एआईपी सिस्टम है, अगर इस एयर प्रोपोल्शन सिस्टम को इस सबमरीन में, इस पनडुब्बी में लगा दिया जाए तो इससे वो सबमरीन पानी के अंदर में लंबे समय तक टिक सकती है, लंबे समय तक रह सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, उसको बार बार पानी के बाहर आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पानी के बाहर बार बार सबमरीन निकल कर आएगी तो उसका पकड़ा जाना काफ़ी ज़्यादा संभव है, पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है, हम लोग यहाँ पर सबमरीन का यूज़ कर रहे हैं ताकि वो ना पकड़ी जाए, समुद्र के अंदर चलाना है तो एआईपी सिस्टम काफ़ी बेहतर है। अभी हम अपने सबमरीन्स में एआईपी सिस्टम को लागू करने की बातचीत कर रहे हैं। तो ये था हमारा कंप्लीट आर्टिकल। बाकी दोस्तों कुछ छोटे छोटे आर्टिकल्स और देखने को मिल जाएंगे, जैसे एक आर्टिकल यह है जो हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी, इन्होंने यहाँ पर यह बोला है कि जो नई ड्रोन पॉलिसी है वो नई ड्रोन पॉलिसी जल्दी आने वाली है। ठीक है, कुछ रिस्ट्रिक्शंस होंगे, उसके रिस्ट्रिक्शंस के बेसिस के ऊपर में नई ड्रोन पॉलिसी होगी। ड्रोन्स क्या होते हैं आपको पता है, आजकल आपने सभी जगह पर देखा होगा, आजकल शादियों में भी जो शूटिंग वगैरह हो रही है वो ड्रोन से हो रही है। तो उस प्रकार से यहाँ पे ड्रोन है जिसको हम लोग अनमैंड एरियल व्हीकल के नाम से भी जानते हैं।
तो इसका सही तरीके से उपयोग करना, इसको लेकर कुछ रिस्ट्रिक्शंस के बेसिस पर यहाँ पर एक नई नीति तैयार की जाएगी, उस नई नीति के बेसिस पर यहाँ पर लाया जाएगा। ठीक है, कई बार यहाँ पर ड्रोन्स का गलत तरीके से भी यूज़ होता है, इससे ड्रग्स वगैरह की तस्करी की जाती है, है ना, कई बार हथियारों की तस्करी की जाती है। तो उन सबको ध्यान में रखकर ड्रोन का सही तरीके से यूज़ किया जा सके उसके ऊपर एक मेजर फोकस किया जाएगा। खैर अभी पॉलिसी आई नहीं है, जल्दी आएगी, जब आएगी तब यहाँ पर डिटेल से सब कुछ निकल कर आएगा, तब हम इसको डिस्कस करेंगे। बाकी यहाँ पर एक और न्यूज़ निकल कर आती है कि जो मोबाइल फ़ोन्स हैं और जो फोटोग्राफी है वो केदारनाथ टेम्पल के अंदर में बैन कर दी गई है। जो भी हमारे श्रद्धालु जानते हैं, ढेरों में श्रद्धालु जाते हैं, अब क्या कर रहे हैं वो, आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है इंस्टाग्राम के रील्स के ऊपर, यूट्यूब के शॉर्ट्स के ऊपर में, कि जा रहे हैं वीडियोस बना रहे हैं। अब दर्शन करने कम जा रहे हैं, वीडियोस ज़्यादा बना रहे हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पे केदारनाथ टेम्पल में देखने को मिली है। और अब उसके बाद में ये डिसाइड किया गया कि हम अब यहाँ पर मोबाइल फ़ोन को ही बैन कर देंगे। मोबाइल फ़ोन को और फोटोग्राफी दोनों चीज़ें बैन हो जाएंगी, और ये बैन कर दिया गया है ऑलरेडी। अब ये कदम क्यों उठाया गया, क्योंकि हाल ही में आपको पता होगा एक विमेन ब्लॉगर हैं, उनका जो वीडियो है सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हुआ। वो अपने बॉयफ्रेंड को टेम्पल के सामने यहाँ पे प्रपोज़ कर रही थी। उस वो जो पूरा वीडियो जब वायरल हुआ उसके बाद से काफ़ी लोगों ने अपनी नाराज़गी दिखाई, ये गलत है, मंदिर जा रहे हैं, ठीक है, इस प्रकार का यहाँ पर यह हरकत हो रही है। फिर अभी ये हो रहा है, इससे फिर शुरुआत हो रही है, धीरे धीरे और भी लोग बढ़ेंगे और एक्टिविटीज़ बढ़ती हुई नज़र आएंगी सामने ही, ठीक है, वीडियोस बनकर टल रही हैं। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हम यहाँ पर सहन नहीं करेंगे। काफ़ी क्वेश्चंस उठे इन चीज़ों के ऊपर, जिसके बाद यहाँ पर जो टेम्पल की कमेटी है, श्री बद्रीनाथ केदारनाथ टेम्पल कमेटी, इन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो टेम्पल प्रेमिसेस है इनके ऊपर सब कुछ लिख दिया है, ठीक है, वहाँ पर लिखवा दिया गया है, बोर्ड्स लगा दिए गए हैं कि मंदिर के अंदर में मोबाइल फ़ोन के साथ में एंट्री नहीं होगी, प्लस किसी प्रकार की फ़ोटोग्राफी और जो वीडियोग्राफी है वो भी प्रोहिबिटेड है, वो भी यहाँ पर आप मंदिर के अंदर नहीं कर सकते हो, और कोई करेगा तो उसके ऊपर फ़ाइन हो सकता है, वो सीसीटीवी कैमरा के अंडर में है, ठीक है। और जो ये टेम्पल है, और इस टेम्पल ने यहाँ पर लोगों से मांग भी की है कि जो लोग हैं वो एक डिसेंट क्लोथ पहने, डिसेंट क्लोथ पहन के यहाँ पर आएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर रिसेंट, रिसेंटली यहाँ पर ये पूरा का पूरा मुद्दा चल रहा था, बट जिसके बेसिस पर अभी जो न्यूज़ आ रही है वो मैंने आपके साथ में डिस्कस की। आते हैं आगे। अब यह हमारा है प्रीलिम्स वाला क्वेश्चन, कि आज का प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या है। तो upsc का 2015 का क्वेश्चन था, who of the following is the custodian of the constitution of India. नीचे ऑप्शन में जो चार चीज़ें हैं, इन चारों में से कौन से यहाँ पर सही ऑप्शन है जो कि हमारे भारतीय संविधान का कस्टोडियन है, केयर टेकर है, अभिरक्षक है, अभिरक्षक भी बोल सकते हैं। तो क्या ये वो प्रेसिडेंट हैं, क्या ये प्रधानमंत्री हैं, क्या ये लोकसभा सेक्रेटेरिएट है, या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है? इसका सही उत्तर है option number D, Supreme Court of India. Supreme Court of India हमारे भारत देश का सबसे उच्च लेवल का कोर्ट है, और जो हमारे भारतीय संविधान है उसमें मेंशन किया गया है, देखो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो हमारा भारतीय संविधान का कस्टोडियन है, हमारे भारतीय संविधान की सुरक्षा करने के लिए एक अभिरक्षक है, उसका केयर टेकर है। समझ गए नाउ दोस्तों, इसी के साथ में करते हैं हम लोग आज के अपने इस लेक्चर को समाप्त। I hope आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।